विदंड धर्णल है खेरब नवम दमाख के लिए यह नेक्ट यह क्रता हूं यह फई लगानेवावा वीडियो ने पड़ते हैं यह सब लोग कर देっ हुआ बहुत लोग देक्सकते हं यहां पर कि यह चाहता है हमारी तो आज मैं म Lore एक्सपरिमेंट करेंगे, पोटेशन पर मेगनेट और चीनी को पहले मिक्स कर देंगे, आप लोगों को तो पता ही होगा, कि ये बहुत ज़्यदा थे जिसे आग पकड़ते हैं दोनों, मिक्स होने पर, फिर उस पर ये लाइटर रखके उसे जला देंगे, और देखेंगे कि लाइटर का क्या होता हूँ, चा लाइटर फट ता या फिर लाइटर में सगेस-लिग हो जाती है, तो चुछलिए देखते हैं, तो तो मैं सिदाए थोड़ी सी चीनी इस में डाल देता हूं, क्योंकि ये थोड़ tightly है, भी मारे पास में पोट्यूशन पर मेंगनेट, इस में यहां पर मिक्स हो चुका है हमारा पोटेशं पर मेगनेट और हमारी पीस्वी चिनी तो चलिए पहले पोटेशं पर मेगनेट और इस चिनी के मिक्सचर को यहां पर निकाल लेते हैं तो यह देखिए यहां पर पहले निकाल लेते हैं इन दोनों को और देखिए यहां पर एक ऐसा वोल्ट के नोटाइप का यह अपने आपसी बन चुका है तो चलिए इस पर रख देते हैं हमारे लाइटर को और अभी हम लगाने वाले इसमें आग तो यह देखिए यहां पर पूरा सेटप रेड़ी है अभी देरी है तो सिर्फ इसमें आग लगाने की यह देखिए यहां पर चीन्टी भी आ चुकी है चीनी के लिए तो अभी हम लोग लगाने वाले इसमें आग और वैसे भी कई लोग बोलते हैं न कि हमारा बच्चा तो सिधा साध है यह चिसी के साथ में मिलकर बदमार्षी करता है बस sighs to fame हुई बात इस presentation पर बेंग लगता है यह द evidence करें बर चीनी के साथ में मिल जाता है यह तो यह बहुत ही ज्यादा बड़ी आग लगा देता है तो मैं यहां पर आग लगा कर बागने वाला हूं तो चलिए पहले माइक को अपने कोलर से उतार कर यहीं पर ही रख देता हूं इसके पास तो मैं वैसे भी नहीं रखूंगा क्यों पिछले वीडियो में अगर आप लोगों ने देखा हो होगा तो आप लोगों को पता होगा कि कैसे मेरे माइक की दजिया उड़ गई थी अभी देखिए यह देखिए मेरे मेरा जो माइक है उसको मैंने ऐसे जुगार से सेट कर लिया अभी तो चलिए माइक को टांग देता हूं मोबाइल के पास में ही इस्टेंड पर तो यह भी मैंने माइक को टांग दिये तो अभी मैं इसमें आग लगा खर भागने वाला हूं आप लोग देखते रही है और बने रही है मारे वीडियो चे साथ में और अभी तक तो आग नहीं लग पाई है इसमें और ही आग लग चुकी है यह देखिए तो यह देखिए अभी मेरे को लगता है यह अभी मेरे को भाग जाना से यह यह यहां से और यह उड़ गई दजिया और यह मैंने देखिए माइक वापस से अपनी कॉलर पर सेट कर लिया और यह देखिए लाइटर फट गया कोई भी आग वज़े रहने जली उसमें से अभी लाइटर का है रुको लाना पड़ेगा यह देखिए दूर उड़ गई है ला रहा हूं मैं भी यह देखिए यह आ चुका है मारे पास में लाइटर और यह देखिए आप लोग कि यह किस प्रकार से फट गया था और यहां पर एक छे दो चुका है और यह भी ठंडा है लाइटर ठंडा तो हो गई क्योंकि इसमें से बहुत ज़्यादा तेजी से जो एलपीज गेस होती है वो निकली थी और यह इसका लाइटर बारा गया और उपर वाला पुरा इससा ही उड़ गया है यह देख तो कुछ ऐसा हुआ हमारे लाइटर के साथ में और अगर आपको अमारे वीडियो पसंद आयो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यू